हाय दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी दोस्तों। आज फिर हाजिर एक नई क्लास के साथ। जैसा कि नवोदय एंट्रेंस एग्जाम 2023 के लिए हम तैयारी कर रहे थे दोस्तों, हमारी तैयारी जो थी अभी तक जो थी दशमलव का चैप्टर खत्म हो चुका था। आज हम जो दोस्तों देखने वाले हैं दशमलव के वो सवाल देखने वाले हैं जो बार बार नवोदय की परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, बार बार नवोदय की परीक्षाओं में पूछे जाते हैं दोस्तों। लेकिन ये उसका पार्ट वन होगा, अभी और भी सवाल आएंगे जो बार बार नवोदय की परीक्षाओं में पूछे गए हैं दोस्तों। तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। बहुत ध्यान से देखिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए ताकि सभी बच्चे इसका फ़ायदा उठाएं और जब पेपर में जाएं तो यही क्वेश्चन पाएँ और आराम से अपने 20 में 20 नंबर पाएँ दोस्तों। और मैं आपको बता दूं कि आपके 20 क्वेश्चन में से 3 से 4 मिनिमम बता रहा हूं, 3 से 4 क्वेश्चन हर बार ही नवोदय के एग्जाम में आते हैं इस दशमलव टॉपिक से, इसलिए इस टॉपिक को देखना बहुत ही जरूरी है और ध्यान से दोस्तों। आइए स्टार्ट करते हैं क्लास की। पहले क्वेश्चन को देखते हैं, जो कि पहला क्वेश्चन आपका है, दिया गया है, क्या दिया गया है कि एक सौ चौवन, एक सौ चौवन गुणते अट्ठारह बराबर सत्ताईस बहत्तर, दो हजार सात सौ बहत्तर। ध्यान देना दोस्तों, अब जो कह रहा है वो कह रहा है कि सत्ताईस दशमलव सात दो में आप भाग दीजिए अट्ठारह से, कितना आएगा आंसर। <clears throat> मैं आपसे कह रहा हूं कि मैं कह रहा हूं कि आप पांच में चार का गुणा करने पर बीस आता है, ओके, पांच में चार का गुणा करने पर यदि बीस आता है और मैं यही कहूं कि बीस में मैं चार से भाग दूंगा तो क्या आएगा, तो आप क्या कहेंगे कि पांच आएगा। कहेंगे या नहीं कहेंगे? श्योर कहेंगे। ठीक वही बात यहाँ पे दोस्तों, अगर अट्ठारह का गुणा एक सौ चौवन में करेंगे तो दो सौ बहत्तर आएगा। यदि दो सौ बहत्तर में अट्ठारह से भाग देते, अगर ये दशमलव नहीं होता, ये पूरा का पूरा यहाँ पर भी दशमलव लगा है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे दशमलव है, अगर दशमलव नहीं होते तो आंसर हम सीधे सीधे कहते एक सौ चौवन होगा, सीधे सीधे कहते एक सौ चौवन होगा, बट ये नहीं कह सकते क्योंकि दोनों में दशमलव लगा है। आइए अब दशमलव को ज़रा हटाते हैं। अगर मैं दशमलव को देखेंगे यहाँ पे, अब ऐसे मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, वन पॉइंट एट, जैसा कि आप अगर मुझसे दशमलव पढ़े होंगे, पिछली क्लास देखे होंगे, तो दशमलव को मैनेज करना मैं बताता हूँ कि जब तक जिससे मुझे भाग देना है, जब तक उसमें दशमलव हटेगा नहीं तब तक भाग हम नहीं दे पाएंगे। और इस दशमलव को हटाना है, अगर एक अंक ये हटेगा तो बात करेगा भाई साहब एक अंक मैं हटता हूँ, एक अंक आप भी हट लो, ठीक है। ये मैनेज करके जब हट गया तो ये हो गया सत्ताईस बहत्तर और अपान क्या होगा दोस्त अट्ठारह। एक अंक हटेगा तो यहाँ पर, क्योंकि एक अंक हटने पर ये यहाँ आएगा, एक अंक हटने पर अट्ठारह फ्री हो गया। अब भाग दे सकते हैं, आपको अच्छे से पता है कि भाग देने पर कितना आ रहा है एक सौ चौवन, बट एक अंक पे दशमलव, क्योंकि यहाँ तक तो भागा पंद्रह बार जा चुकी होगी, दशमलव हटाएंगे तभी तो दो उतारेंगे और फिर भाग देंगे, इसलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा प्यारे, क्या हो जाएगा पंद्रह दशमलव चार। पंद्रह दशमलव चार विकल्प नंबर बी में है, जो आपका आंसर हो जाएगा। तो ऐसे सवालों में कैलकुलेशन करने की ज़रूरत नहीं होती है, केवल और केवल दशमलव को मैनेज करने वाली बात होती है कि एक सौ चौवन में अठारह का गुणा इतना, सत्ताईस दशमलव सात दो, मतलब सत्ताईस सौ बहत्तर में अठारह से भाग देना है तो एक सौ चौवन आएगा। ये तो कन्फर्म है कि एक सौ चौवन आंसर होगा, लेकिन दशमलव भी ध्यान देना है। तो अब एक सौ चौवन पूरा पूरा हो नहीं सकता, एक हज़ार पाँच सौ चालीस हो नहीं सकता। क्यों? क्योंकि आप देख रहे हैं दशमलव मैनेज करेंगे एक अंक यहाँ पे और इसका हट जाएगा, अठारह से भाग देंगे दो सौ सतहत्तर दशमलव दो हो गया। सिंपल सी बात है, दो हज़ार सात सौ बहत्तर होता तब तो कितना आता है, एक सौ चौवन आता। अब उससे कम है तो अब तो कम ही आएगा, एक दशमलव पाँच चार की बात तो हो नहीं सकती। फिर तो आपका आंसर ये हो गया। ऐसे थोड़ा सा मुजबानी भी लगाया और नियम बता दिया मैंने यहाँ पे आपको कैसे लगाना है। आइए क्वेश्चन नंबर दो को देखते थे यार। क्वेश्चन नंबर दो और भी आसान है कि बारह सही एक बटा कितना, सोलह। मैंने आपको बताया कि इसको आप लिख सकते हैं बारह प्लस एक बटा सोलह, मतलब आपका आंसर है बारह दशमलव समथिंग में, तो सब दिया है बारह दशमलव समथिंग। आइए अब इसको हमको बदलना है किसमें, दशमलव में। तो हम सोलह से भाग यदि एक में देंगे प्यारे तो दशमलव बढ़ाएंगे भाग देने के लिए। देखिए थोड़ा सा ध्यान दीजिए, मैं मेरे, मेरे तरीके का भाग समझिए कि अट्ठारह से एक में भाग देंगे जीरो बार, यहाँ पर मैंने क्या लाया एक दशमलव बढ़ाया, दशमलव मुझे एक जीरो दिया, फिर मैं सोलह से भाग दस में दूंगा तो जीरो बार जाएगा जो कि जीरो जीरो आ जाएगा, यहाँ पे दस बचा, फिर दशमलव की वजह से मुझे एक जीरो मिल जाएगा। अब क्या होगा, सोलह छक्का छियानवे, ध्यान दीजिएगा प्यारे, सौ में से अगर मैं छियानवे घटाऊंगा तो क्या बचेगा, चार। अब मैं दशमलव की वजह से जीरो मिलेगा तो सोलह दूना के क्या हो जाएगा, बत्तीस, बचेगा क्या आपका आठ, दशमलव की वजह से जीरो मिलेगा तो सोलह पचे अस्सी, रख के घटा देंगे हो जाएगा। मतलब ये आएगा, मतलब ये आएगा तो क्या हो जाएगा प्यारे, बारह, और इसकी जगह पे ये है जीरो दशमलव, तो हो जाएगा दशमलव जीरो छः दो पाँच। आप समझ पाए कि बारह तो पूरा पूरा है, उसके बाद जीरो दशमलव, इस जीरो का कोई मतलब नहीं, दशमलव जीरो छः दो पाँच, दशमलव जीरो छः दो पाँच, ये हो नहीं सकता, ये हो नहीं सकता, दशमलव जीरो छः दो पाँच आपका ये आंसर है प्यारे। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन। आइए प्यारे क्वेश्चन नंबर तीन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है कि सात दशमलव सात, सात दशमलव जीरो सात, सात दशमलव जीरो जीरो सात, देख रहे हैं ये कह रहा है सात दशमलव सात, फिर क्या कह रहा है आपसे सात दशमलव जीरो सात, सात दशमलव जीरो जीरो सात, सतहत्तर दशमलव जीरो जीरो सात सात। अब ध्यान देने की बात है, यहाँ पे समझने वाली बात आ गई कि इनको हमको क्या करना है, योगफल बताना है, जोड़ बताना है, सिंपल सी बात है। तो दशमलव समान अंक पे करके हम जोड़ पाते हैं। ध्यान से देखिएगा यहाँ पर, अगर जिसमें दशमलव ज़्यादा अंक पे लिखा है उसको पकड़ते हैं आप, तो लिखा है जीरो जीरो सेवन सेवन, मतलब दशमलव के बाद चार अंक, सब में दशमलव के बाद चार अंक बनाना है। ध्यान से देखिएगा, दशमलव के नीचे ठीक दशमलव। अब मैंने सात को यहाँ पे लिख दिया, इस सात को यहाँ पे लिख दिया प्यारे, इसके बाद तीन अंक बढ़ाएंगे तो दशमलव के बाद क्या बन जाएगा, चार अंक। आइए इसको भी पकड़ते हैं, दशमलव के ठीक नीचे दशमलव को रखते हैं और यहाँ पे सात है, यहाँ पे क्या आपका है, जीरो है, सात है। फिर अगला जोड़ने के लिए आएंगे तो दशमलव के ठीक नीचे दशमलव, दशमलव से पहले सात है, दशमलव के बाद जीरो जीरो, इसको भी चार अंक बनाएंगे तो दो जीरो बढ़ा लेंगे। यहाँ पर आपका तीन अंक है, एक जीरो बढ़ा के चार अंक। अब इनको क्या करना है, जोड़ना ही तो है प्यारे। अब सीधे सीधे जोड़ लो आप, सात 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 चौदह, सात एक आठ, यहाँ पे हो जाएगा आपका सात। अब देखेंगे सात सात चौदह, सात थ्री के इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, चार गो सात हैं, अट्ठाईस दो सात दो क्या हो जाएगा नौ, अंठानवे दशमलव सात आठ चार सात होगा, अंठानवे दशमलव सात आठ जीरो है, ये होगा नहीं, अंठानवे दशमलव सात आठ चार सात, यह आपका क्या हो गया, आंसर हो गया प्यारे। आप समझ पा रहे होंगे। आइए क्वेश्चन नंबर चार को भी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चार जो कह रहा है, ध्यान दीजिएगा, कह रहा है तीन दशमलव जीरो जीरो तीन गुणे पंद्रह प्लस जीरो दशमलव जीरो एक दो तीन प्लस पाँच दशमलव जीरो जीरो दो पाँच सात पाँच को सरल करने पर मान आता है, वो भी बताना किसमें है, लगभग में। तो प्यारे आपको तो गुणा करना ही पड़ेगा, जोड़ना तो पड़ेगा ही पड़ेगा, उसके बाद आप कर पाएंगे कि पूर्ण में या पूर्णांक में हमारा मान क्या रहा है। जैसे गुणा कर लीजिए, पंद्रह तिया पैंतालीस को पाँच, पंद्रह डायरेक्ट गुणा करते हैं, पंद्रह सोना ही सोना हो जाएगा चार और पंद्रह सोना ही सोना हो जाएगा पंद्रह तिया पैंतालीस। तो आप क्या देख पाए, तीन अंक पे दशमलव एक दो तीन। हमने बताया था कि गुणा करते वक्त दशमलव को पैर की जूती समझते हैं, इसीलिए गुणा करते वक्त दशमलव का कोई ध्यान नहीं। जब गुणा कर लेंगे तब दशमलव का ध्यान दिया, तीन अंक पे लगा, तीन अंक पे लगा दिया। इधर देखिए प्लस में करके जोड़ना ही है तो ठीक है, दशमलव के ठीक नीचे दशमलव, इसके पहले जीरो, इसके पहले क्या है, जीरो है, एक है, दो है, यहाँ पे तीन है। ठीक है भाई, दशमलव के बाद इसमें चार अंक, इसको भी चार बना लीजिए। लेकिन सबसे बड़ा जिसमें दशमलव के बाद अंक था वो ये है कि दशमलव के पहले पाँच है, यहाँ पे दशमलव, इसके बाद दो दो चार दो छः अंक दिया है, जीरो जीरो दो पाँच सात पाँच, इस पे भी दो दो अंक, दो दो जीरो बढ़ा के इसको भी छः छः अंक बना लीजिए। यहाँ पे पाँच, यहाँ पे सात, पाँच तीन आठ, पाँच चार नौ, चार एक पाँच, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे दशमलव पाँच पाँच दस, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा चार एक क्या हो जाएगा पचास। आप देख पा रहे होंगे कि पचास दशमलव जीरो पाँच नौ आठ सात पाँच है। आप कहेंगे सर जी गुणा कहें किए, तो गुणा देखिए आंसर तो आपका पचास आएगा, क्लियर है।
लेकिन गुणा क्यों किए? गुणा ये किए कि देखिए दशमलव के बाद, दशमलव के तुरंत बाद क्या यहाँ पे है? जीरो आया। अगर दशमलव के तुरंत बाद पाँच आ जाता दोस्तों, पाँच, तो दशमलव के पहले जो मान है ना एक बढ़ जाता। क्या करते? एक बढ़ जाता। लेकिन दशमलव के बाद जीरो आया है और उसके बाद पाँच आया। ये तो हम गुणा करके जोड़ने पर ही पता चलेंगे ना, तो इतना से हमारा आंसर गड़बड़ा जाता और इक्यावन सही हो जाता। लेकिन यहाँ पे हमारा आंसर पचासी होगा, क्योंकि दशमलव के ठीक बाद जो अंक है वो जीरो है, काफ़ी कम है। अगर हम दो अंक देखेंगे तो ये पाँच है, बहुत करेगा कि एक बढ़ जाएगा तो पचास दशमलव एक, लेकिन पचास दशमलव एक तो विकल्प में है नहीं, तो आंसर क्या होगा? पचास ही सही होगा दोस्तों। अब आते हैं लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है, परीक्षा में ध्यान नहीं देंगे तो पक्का गलत होगा, इसलिए इसको बहुत ध्यान से देखिएगा। जीरो दशमलव नौ है, ध्यान देंगे भाग का चिन्ह है, आपको बताया गया है वर्ड मास में कि पहले ब्रैकेट। तो देखिए हमने फिर अभी बताया कि गुणा करते वक्त दशमलव को पैर की जूती समझते हैं, कि कपड़ा सब पहन लेते हैं, घर से निकलने की बारी होती है तब आप क्या पढ़ते हैं, जूती या जूता पहनते हैं। सेम वही बात है कि पहले हम गुणा कर ले, तीन तिरी के नौ, गुणा हो गया। अब सोचेंगे एक अंक इसमें एक अंक इसमें जोड़ के देखेंगे तो दो आएगा, तो दो अंक पे दशमलव लगना चाहिए, तो एक जीरो लड़ा लिया, यहाँ पे दशमलव हो गया, और यही तो भाग करना है। अब भाग में देखिए दोनों में जिससे हमको भाग देना उसमें तो दशमलव है, और जब उसमें दशमलव है प्यारे तो भाग कैसे देंगे, दे ही नहीं सकते ना। अब इसलिए दशमलव को हटाते हैं, थोड़ा सा इस तरह से लिखते हैं इसको, दशमलव जीरो नौ। तो मैंने बताया है आपको, ध्यान दीजिए, मैंने बताया है दशमलव को मैनेज करना। अगर नीचे मुझे दशमलव चूंकि हटाना है, दो अंक हटाना है, लेकिन ऊपरा वाला कह रहा है हमारा तो एक ही अंक हटना है, तो ई करा भाई मैं दो अंक हट रहा हूँ, तू भी दो अंक हट ले ना। तो क्या करते हैं, दशमलव के बाद तो हम बहुत जीरो बढ़ा सकते हैं ना, तो दशमलव के बाद इसमें भी दो अंक बना लिया, लीजिए ये भी दो अंक कूदा तो ये हो गया नब्बे, और नीचे क्या है नौ, नौ दहिया नब्बे, नौ दहिया नब्बे, और विकल्प नंबर डी यहाँ पे क्या हो गया प्यारे, राइट हो गया। मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि ये बातें आपको समझ में आई होंगी। अगर कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट क्लास में जब मिलेंगे कि दशमलव के हम वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ रहे हैं जो बार बार आपके नवोदय के पेपर में पूछे हैं, और जान लीजिए नवोदय के एक सेट में कम से कम तीन से चार क्वेश्चन दशमलव के दिए जा रहे हैं, बीस में से तीन से चार क्वेश्चन, तो कितना इंपॉर्टेंट अहम भूमिका है। तो नेक्स्ट क्लास में भी हम देखेंगे दशमलव के कुछ इंपॉर्टेंट क्लास। आज के लिए इतना ही, जय हिंद दोस्तों।